तो हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग? तो गाइस आज हम बात करने वाले हैं Bajaj EMI Card की लिमिट बैंक में ट्रांसफर करने की, जो कि यहाँ पर एप्लीकेशन पे तीन नए प्रोडक्ट लिस्ट करे गए हैं जिन पे कि आपको Bajaj EMI Card का ऑप्शन मिल रहा है। तो अगर आपको अपने Bajaj EMI Card की लिमिट बैंक में ट्रांसफर करना है तो इस टाइम आप लोगों को यहाँ पर एप्लीकेशन पे Bajaj EMI Card का ऑप्शन मिल जाएगा एंड काफ़ी आसानी से आप अपने Bajaj EMI Card की लिमिट बैंक में ट्रांसफर कर सकते हो। हालांकि कुछ लोग कमेंट भी करते हैं, कुछ लोग मैसेज भी करते हैं कि भाई हमें कोई प्रोडक्ट नहीं बाय करना है, हमें अपने EMI Card की लिमिट बैंक में ही ट्रांसफर करना है। तो मैं आपको यहाँ पे क्लियर ही बता देता हूँ कि अगर आप यहाँ पर एप्लीकेशन का यूज करते हो तो इस पर आपको कोई प्रोडक्ट रिसीव नहीं होता है, आपका जो अमाउंट है वो आपके बैंक में ही ट्रांसफर करा जाता है। अब जैसे कि यहाँ पे देख सकते हो कि अभी जो है एक ये प्रोडक्ट ऐड करा गया है, एक ये प्रोडक्ट ऐड करा गया है, ठीक है। थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल करता हूँ इसको मैं, तो यहाँ पे मैं आपको तीन प्रोडक्ट दिखा देता हूँ। ये देख सकते हो कि यहाँ पे जो है अभी तीन प्रोडक्ट ऐड करे गए हैं जिनमें कि अभी Bajaj EMI Card का option and Axio Pay Later का ऑप्शन दिया जा रहा है। तो भाई अगर आपको अपने Bajaj EMI Card की या फिर एक्सो पे लेटर की लिमिट बैंक में ट्रांसफर करना है तो अभी ये नए ऑप्शन यहाँ पे ऐड करे गए और ये कुछ ही टाइम के लिए है, ठीक है। ये नहीं कि आपको यहाँ पे दो तीन दिन या दस दिन तक का ये ऑप्शन यहाँ पे शो करेंगे। हो सकता है कि वीडियो डालने के बाद ही दो चार मिनट बाद ये ऑप्शन, ये प्रोडक्ट कोई बाय कर ले, उसके बाद आपके पास ये प्रोडक्ट शो ना करे तो आप मुझे कमेंट करो कि ऑप्शन नहीं आ रहा है, कोई दूसरा तरीका बताओ, ठीक है। तो अभी यहाँ पे देखो कि तीन ऑप्शन ऐड करे गए हैं। अब यहाँ से कैसे आप अपने Bajaj EMI Card की लिमिट बैंक में ट्रांसफर कर सकते हो और कितना टाइम लगेगा ये अमाउंट आपके बैंक में आने में, तो पूरा मैं आपको यहाँ पे लाइव प्रूफ के साथ बताने वाला हूँ, ठीक है। तो सबसे पहले आपने यहाँ पर एप्लीकेशन को कर लेना है डाउनलोड। देखो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिलेगा या फिर डायरेक्ट आप लोग जो है गूगल प्ले स्टोर से सर्च कर सकते हो, यहाँ पर एप्लीकेशन का नाम है, ठीक है। एप्लीकेशन को डाउनलोड करने के बाद आपने इस पर साइन अप रजिस्ट्रेशन जो भी है कंप्लीट कर लेना है, ठीक है। उसके बाद आपको यहाँ पे केवाईसी कंप्लीट करना होता है। वैसे तो आपको होम पेज पे केवाईसी कंप्लीट करने का जो है ऑप्शन मिल जाएगा, अदरवाइज वहाँ पे ऑप्शन नहीं आता है। तो यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा manage KYC and bank account का, तो आपने इस पर क्लिक करना होता है। अब यहाँ पे आपको जो है केवाईसी करने के टाइम ही अपनी जो है अकाउंट डिटेल ऐड करनी होती है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे अपने पैन कार्ड का नंबर एंटर करके अपनी केवाईसी कंप्लीट करना होता है। अब यहाँ पे मैं आपको साफ साफ बता दूँ कि आप जो भी केवाईसी करने के टाइम अकाउंट डिटेल देते हो तो आपका जो अमाउंट है इसी बैंक में ट्रांसफर करा जाता है, ठीक है। यानी कि आपको प्रोडक्ट ऑर्डर करने के टाइम या जो है ऑर्डर लगाने के टाइम कोई भी ऐसा ऑप्शन नहीं मिलेगा जिससे कि आप अपनी अकाउंट डिटेल ऐड कर पाओ। आपको अपनी अकाउंट डिटेल तभी ऐड करनी होती है जब आप यहाँ पे केवाईसी कंप्लीट करते हैं, ठीक है। बिना केवाईसी के आपने कोई भी ऑर्डर नहीं लगाना है, अदरवाइज आपका अमाउंट आपके बैंक में ट्रांसफर नहीं करा जाएगा, ठीक है। मैं आपसे फिर कह रहा हूँ, बिना केवाईसी कंप्लीट करे अगर आप ऑर्डर लगाते हो तो आपका अमाउंट आपके बैंक में ट्रांसफर नहीं होगा, ठीक है। सबसे पहले आपने केवाईसी कंप्लीट करना है। अब केवाईसी कंप्लीट करने के बाद जिन जिन ऑप्शन पे आपको Bajaj EMI Card का ऑप्शन मिल रहा है वो मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ, ठीक है। सबसे पहले ये देख सकते हो, ऊपर वाले ऑप्शन पे क्लिक करा मैंने तो ये एक प्रोडक्ट है, ठीक है, जो कि रियलमी का ये मोबाइल फ़ोन है, जो, जो कि ये दो ऑर्डर यहाँ पे लगाए गए हैं, प्रोडक्ट बिल्कुल सेम है, ठीक है। लेकिन जिस कस्टमर ने ये ऑर्डर लगाया वो यहाँ पे दो प्रोडक्ट का ऑर्डर लगाया है, ठीक है, जो कि यहाँ पे देख सकते हो। अगर हम इसको नीचे स्क्रॉल करते हैं और यहाँ पे डिस्काउंट वगैरह की बात करते हैं, जैसे कि मैं आपको हर वीडियो में बोलता हूँ कि आपने कोई ऐसा प्रोडक्ट ऑर्डर करना है जिस पे डिस्काउंट या फिर कैशबैक कम हो, ठीक है। अब इस प्रोडक्ट की वैल्यू जो है वो बीस हज़ार पाँच सौ यानी कि जो दोनों प्रोडक्ट है उनकी वैल्यू बीस हज़ार पाँच सौ अट्ठानवे बताई जा रही है। इस पर दो हज़ार रुपये का डिस्काउंट है, यानी कि दोनों प्रोडक्ट मिला के ही दो हज़ार रुपये का डिस्काउंट है, ठीक है। जो कि आपको जो टोटल पेमेंट करना है अपने Bajaj EMI Card से वो बीस हज़ार पाँच सौ अट्ठानबे की करना है और आपको जो अमाउंट रिसीव होगा वो अट्ठारह हज़ार सात सौ अट्ठासी रुपये रिसीव होगा, यानी कि दो हज़ार रुपये का आपका यहाँ पे लॉस होने वाला है अगर आप इस प्रोडक्ट को बाय करते हैं तो, ठीक है। वैसे ही इस पर एक सौ नब्बे रुपये की आपकी अर्निंग भी है, तो समथिंग आपको जो है अट्ठारह अट्ठारह सौ का यहाँ पे लॉस होने वाला है। बात करते हैं कि आपके बैंक में कितना अमाउंट आएगा, तो यहाँ पे देख सकते हो आप, ये खुद से सब कुछ चेक कर सकते हो, ठीक है। आपको ज़रूरी नहीं कि मैं बता रहा हूँ तभी आपके समझ में आ रहा है, आप खुद से एप्लीकेशन पे आके चेक कर सकते हो कि कितने का प्रोडक्ट है और कितना डिस्काउंट है प्रोडक्ट के ऊपर और फाइनल अमाउंट आपके बैंक में कितना आने वाला है, जो कि यहाँ पे देख सकते हो। यहाँ पे फाइनल अमाउंट बताया गया है अठारह हज़ार सात सौ अठहत्तर रुपये का, क्योंकि पाँच परसेंट का इस पर टी डी एस भी लगने वाला। तो ये जो टी डी एस है आपके टोटल अमाउंट पे नहीं लगता है, ये जो एक सौ नब्बे रुपये आपकी अर्निंग हो रही है इस पर पाँच परसेंट का टी डी एस लगेगा, जो कि यहाँ पे देख सकते हो दस रुपये आपके काटे जाएंगे, ठीक है। यानी कि जो टैक्स है वो दस रुपये का यहाँ पे टैक्स काटा जाएगा। तो प्रोडक्ट आपने अपने अकॉर्डिंग सेलेक्ट करना है, अगर आपको ये ज़्यादा डिस्काउंट लग रहा है, ठीक है, और लिमिट आपको कितनी जो है ट्रांसफ़र करना है वो अपने अकॉर्डिंग आप जो है सेलेक्ट करेंगे, इसमें मेरा कोई रोल नहीं है, ठीक है। अब जैसे कि मैं आपको यहाँ पे सिर्फ बता रहा हूँ, एक तो ऑर्डर ये हो गया, दूसरे ऑर्डर की हम बात करें तो ये रहा, ठीक है, जो कि यहाँ पे आईसीआईसीआई बैंक के क्रेडिट कार्ड से इसे ऑर्डर करने के लिए बोला जा रहा है, जो कि ये रेडमी का फ़ोन है और इसकी जो वैल्यू है वो पंद्रह हज़ार तीन सौ चौहत्तर रुपये है, ठीक है। अगर हम इसके जो है बैंक अकाउंट की बात करें, यानी कि बैंक अमाउंट की बात करें, तो इस पर देख सकते हो कि जो है पंद्रह हज़ार तीन सौ चौहत्तर का ये प्रोडक्ट है, पंद्रह सौ रुपये का इस पर डिस्काउंट है, ठीक है, पंद्रह सौ रुपये का डिस्काउंट, यानी कि ये हमारा लॉस है। हमें जो टोटल पेमेंट करना है इस प्रोडक्ट के लिए वो करना है पंद्रह हज़ार तीन सौ चौहत्तर रुपये, और हमें जो यहाँ पर की तरफ से पेमेंट रिसीव होगी वो यहाँ पे देख सकते हो कि चौदह हज़ार चौवन रुपये रिसीव होगी, और यहाँ पे एक सौ अस्सी रुपये की इस पर अर्निंग भी होने वाली है। तो हम इसको नीचे स्क्रॉल करेंगे और यहाँ पे देख सकते हो कि हमारे जो बैंक में अमाउंट आएगा वो आएगा चौदह हज़ार पैंतालीस रुपये, इस पर भी नौ रुपये का जो है टी डी एस यानी कि टैक्स काटा जाएगा। तो यहाँ पे ये प्रोडक्ट भी आप अपने अकॉर्डिंग देखो, ऑर्डर आपको अपने अकॉर्डिंग लगाना, मेरा काम सिर्फ आपको बताना है कि इस पे ऑप्शन आ रहा है, अगर आपको रिक्वायरमेंट है, अगर आपको कोई अर्जेंट नीड है तो आप यूज करिए, ठीक है। अदरवाइज सिर्फ चेक करने के लिए बिल्कुल भी यूज मत करिए, मजे के लिए तो बिल्कुल भी ट्रांजेक्शन मत करिए भाई, ठीक है। फ्री फंड में आप जो है हज़ार बारह सौ रुपये का चार्ज मत दीजिए। अदरवाइज यहाँ पे तीसरा भी प्रोडक्ट है, ये देख सकते हो, जो कि ये भी फ़ोन यहाँ पे वन प्लस का है ये, ठीक है, जो कि ये प्रोडक्ट वन प्लस का है, इसकी वैल्यू यहाँ पे सत्रह हज़ार दो सौ पैंतालीस रुपये की बताई जा रही है। अगर हम इसको नीचे स्क्रॉल करके देखते हैं, ठीक है, वैसे यहाँ पे इस सभी प्रोडक्ट को अलग अलग बैंक के क्रेडिट कार्ड से ऑर्डर करने के लिए बोला जाता है, जैसे कि इसको फेडरल बैंक के क्रेडिट कार्ड से ऑर्डर करने के लिए बोला जा रहा है, लेकिन हम नॉर्मली बात कर रहे हैं अपने Bajaj EMI Card की लिमिट बैंक में ट्रांसफर करने के लिए। तो यहाँ पे देखो ये जो प्रोडक्ट है इसकी वैल्यू है सत्रह हज़ार दो सौ पैंतालीस रुपये, सत्रह सौ पच्चीस रुपये का इस पर डिस्काउंट है, ठीक है। अगर आप ये प्रोडक्ट ऑर्डर करते हो तो आपको जो टोटल पेमेंट करना है अपने ई एम आई कार्ड से वो करना है सत्रह हज़ार दो सौ पैंतालीस रुपये, ठीक है। लेकिन आपको जो यहाँ पर की तरफ से अमाउंट रिसीव होगा वो पंद्रह हज़ार सात सौ इकहत्तर रुपये रिसीव होगा, ठीक है।
और यहाँ पे बात करें अर्निंग की तो इस प्रोडक्ट पे आपको दो सौ पचास रुपये की अर्निंग होने वाली है, जो कि आपके बैंक में टोटल अमाउंट ट्रांसफ़र करा जाएगा, वो करा जाएगा यहाँ पे पंद्रह हज़ार सात सौ अट्ठावन रुपये, तेरह रुपये का इस पर टैक्स कटने वाला है, ठीक है। तो अभी देखो कि भाई इनमें से डिसाइड आपको करना है कि कौन सा प्रोडक्ट बाय करना है, किस प्रोडक्ट में आपको कम से कम चार्जेस लग रहा है, यानी कि किस प्रोडक्ट में कम डिस्काउंट है, कम कैशबैक है एंड किस प्रोडक्ट में आपका कम लॉस होने वाला है। मेरा काम है आपको सिर्फ बताना कि अभी हम क्या करते हैं कि यहाँ पे जो है ये वाला प्रोडक्ट सेलेक्ट करते हैं, इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पे आप जो है सभी डिटेल भैया अपने अकॉर्डिंग चेकआउट करेंगे। उसके बाद आप सिंपली नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे, ठीक है। ऑर्डर को देखने के बाद ही आपने नेक्स्ट पे क्लिक करना है। उसके बाद फिर से आपके पास जो है इस प्रकार का नोटिफिकेशन आएगा, देन ओके पे क्लिक करेंगे। ओके पे क्लिक करने के बाद जैसे यहाँ पे जस्ट वेट करेंगे, ठीक है। अब यहाँ पे देखो अपने पास दो ऑप्शन आ रहा है, एक तो ऐड टू कार्ड, दूसरा यहाँ पे पे विद ई एम आई, ठीक है। अगर आपके पास ऐसा ऑप्शन नहीं आता तो आपके पास डायरेक्ट प्रोसीड का ऑप्शन आ जाएगा, तो उसमें टेंशन नहीं लेना, आपने प्रोसीड पे क्लिक कर देना, जो कि आप सेम पेमेंट पेज पे ही पहुंचने वाले हो, कोई दिक्कत नहीं आने वाली है। तो अभी हम यहाँ पे सिंपली पे विद ई एम आई पे क्लिक करेंगे, ठीक है। इसके बाद हमें जो है यहाँ पे इसको लॉगिन करना होगा, तो यहाँ पे शायद मेरा अकाउंट लॉगिन है। तो अभी क्या है कि शायद मेरा अकाउंट यहाँ पे लॉगिन है क्योंकि मैंने इसको कई बार यूज कर रखा है। वैसे इसके बाद आपके पास लॉगिन करने का ऑप्शन आएगा तो आप इस वेबसाइट को लॉगिन करेंगे, ठीक है। वेबसाइट को लॉगिन करने के बाद ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ यहाँ पे ये है कि ये जो नीचे एड्रेस आ रहा है यहाँ पे देख सकते हो, ये जो एड्रेस आ रहा है आपको इस एड्रेस पे इस प्रोडक्ट को ऑर्डर करना है, ठीक है। यहाँ पे ऊपर आपका जो भी एड्रेस डला हुआ आ रहा है इस ऑर्डर इस एड्रेस पे आपको ऑर्डर नहीं लगाना, ठीक है, इसको रिमूव करना है। ये जो नीचे एड्रेस आ रहा है इस एड्रेस पे इस प्रोडक्ट को ऑर्डर करना है। तो ये एड्रेस एंटर करने के लिए आपने यहाँ पे क्या करना है, यहाँ पे देख सकते हो चेंज का ऑप्शन आ रहा है, ठीक है। तो सिंपली आप चेंज पे क्लिक कर देंगे। आप जैसे ही चेंज पे क्लिक करेंगे उसके बाद आपको यहाँ पे ये एड्रेस सजेस्ट करेगा। तो इनमें से किसी भी एड्रेस पे आपको ये ऑर्डर नहीं लगाना, आप सिंपली ऐड न्यू पे क्लिक करेंगे, ठीक है। ऐड न्यू पे क्लिक करने के बाद गए ये जो नीचे एड्रेस आ रहा है, मैं आपसे क्लियर कर रहा हूँ, ये जो नीचे एड्रेस आ रहा है, नाम आ रहा है, सिंपली यहाँ पे कॉपी का ऑप्शन आ रहा है, आप सिंपली कॉपी करेंगे और कॉपी करने के बाद यहाँ पे इसको पेस्ट कर देंगे, ठीक है। आप जैसे इसको पेस्ट करेंगे तो यहाँ पे जो है आपका नाम या फिर एड्रेस जो भी है यहाँ पे पेस्ट हो जाएगा, ठीक है। तो, तो यहाँ पे मैंने जो है एड्रेस वगैरह फिलअप कर दिया, देखो आपके सामने ये फिलअप कर दिया, ठीक है। इसके बाद सेव पे क्लिक करेंगे। सेव पे क्लिक करने के बाद हमारा जो ये एड्रेस है वो यहाँ पे ऐड हो चुका है, ठीक है। आपने इसको वेरीफाई करने के लिए एक बार चेकआउट जरूर कर लेना, ठीक है, कि जो एड्रेस आपने फिलअप करा उसी एड्रेस पे ये डिलीवरी होने वाली है या फिर नहीं, ठीक है। इसको वेरीफाई करने के बाद आप सिंपली प्रोसीड टू पेमेंट पे क्लिक कर देंगे। प्रोसीड टू पेमेंट पे क्लिक करने के बाद इस यहाँ पे देखो कि आपके सामने इस प्रकार के ऑप्शन आ जाएंगे, ठीक है। अब यहाँ पे डिसाइड आपने करना है कि पेमेंट किससे करना है, बजाज से या फिर Axio Pay Later से। अगर आपको Bajaj EMI Card की लिमिट निकालना है तो आपने सिंपली बजाज पे क्लिक कर देना है और यहाँ पे देखो कि आपको ई एम आई टेनवर मिल जाएंगे, जो कि यहाँ पे अभी नो कॉस्ट ई एम आई का ऑप्शन चलाया जा रहा है। तो अगर आप तीन महीने के लिए लेते हो तब भी आपका जो है नो कॉस्ट ही पड़ने वाला है। अगर आप इस अमाउंट को छः महीने के लिए ई एम आई पे लेते हो तब भी आपका जो है नो कॉस्ट का ही ऑप्शन पड़ने वाला है। डिसाइड आपने करना है कि आप जो है तीन महीने के लिए इस अमाउंट को लेना चाहते हो या फिर आप छः महीने के लिए इस अमाउंट को ईएमआई पे कन्वर्ट करना चाहते हो, आप सिंपली उस पर क्लिक कर देंगे। उसके बाद आपके सामने इस प्रकार का ऑप्शन आ जाएगा, ठीक है। क्योंकि यहाँ पे गाइस आपको आपका ऑर्डर वैल्यू बता दिया जाएगा, टोटल पेमेंट आपको बता दी जाएगी कि आपको इतनी पेमेंट करना है, ठीक। इसके बाद आप जो दिस प्लान पे क्लिक करेंगे, इसके बाद इस यहाँ पे आपको ऑप्शन आ रहा है एंटर कार्ड नंबर, यानी कि आप जो है यहाँ पे अपना EMI card number enter करो। तो यहाँ पे देखो कि आपने अपनी ईएमआई कार्ड का नंबर एंटर कर देना है, उसके बाद आपने पे नाउ पे क्लिक कर देना। अब जैसे पे नाउ पे क्लिक करोगे उसके बाद आपके मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी आएगा, जो आपके ईएमआई कार्ड से नंबर लिंक है उस पर एक ओटीपी आएगा। वो ओटीपी फिलअप करके आप जैसे ही सबमिट करोगे, यानी कि प्रोसीड टू पे पे क्लिक करोगे, वैसे ही आपकी जो पेमेंट है वो सक्सेसफुली कंप्लीट हो जाएगी। अब यहाँ पे जैसे ही आपकी जो पेमेंट है वो कंप्लीट हो जाती है, उसके बाद आप ऑटोमेटिक बैक आ जाएंगे यहाँ पर एप्लीकेशन पे। देखो आपका ऑर्डर लगते ही आपको माई ऑर्डर वाले ऑप्शन पे आना है और यहाँ पे आप जो भी ऑर्डर लगाओगे वो यहाँ पे शो करेगा, ठीक है। इसके बाद गाइस आपने माई वॉलेट वाले ऑप्शन पे आना है और आप जो भी ऑर्डर लगा रहे हो, जो भी अमाउंट आपके बैंक में रिसीव होने वाला है वो यहाँ पे इंस्टेंट क्रेडिट कर दिया जाता है आपके यहाँ पर वॉलेट में, लेकिन ये ब्लॉक रहता है, आपके बैंक में ट्रांसफर नहीं होता है, ठीक है। जैसे कि यहाँ पे देख सकते हो कि इस प्रकार से अमाउंट आपके वॉलेट में आ जाएगा, जो कि यहाँ पे पेमेंट रिसीव करके बोला जाएगा, लेकिन ये अमाउंट आपके बैंक में ट्रांसफर नहीं करा जाएगा, ठीक है। जैसे ही आप जो प्रोडक्ट ऑर्डर कर रहे हो, जैसे ये प्रोडक्ट डिलीवरी वगैरह हो जाता है, उसके बाद पेमेंट विड्रॉ करके इस प्रकार से स्टेटमेंट शो हो जाएगी एंड ये अमाउंट आपके बैंक में इस प्रकार से बैंक में ट्रांसफर कर दिया जाएगा। अब यहाँ पे बात करते हैं कि आखिर आपने ऑर्डर तो लगा दिया, इसके बाद के क्या प्रोसेस करना है, ठीक। जो कि आपने आ जाना है माई ऑर्डर वाले ऑप्शन पे और सिंपली अपने उसी ऑर्डर को सेलेक्ट कर लेना है जो ऑर्डर आपने लगाया हुआ है, ठीक है। ऑर्डर को सेलेक्ट करने के बाद इस प्रकार का ऑप्शन आ जाएगा। तो यहाँ पे देखो यहाँ पर ऑर्डर आईडी ये ऑटोमेटिक उठा लेगा, ठीक है। आपको ये मैनुअली नहीं फिल करना पड़ेगा, लेकिन हाँ आपने उस वेबसाइट से ऑर्डर लगाया तो उसकी जो भी ऑर्डर आईडी है वैसे तो ये ऑटोमेटिक उठा लेता है, अगर ऑटोमेटिक नहीं उठाता तो आपने उसको मैनुअली वहाँ से कॉपी करके यहाँ पे एंटर कर देना है, ठीक है। आप जैसे ही जो है ऑर्डर आईडी कॉपी कर दोगे उसके बाद आपको यहाँ पे कुछ नहीं करना, एक दो दिन वेट करना है। उसके बाद आपका जैसे ही ऑर्डर शिपिंग वगैरह होता है, ठीक है, उसके बाद यहाँ पे क्या फिलअप करना होता है मैं वो भी आपको बता देता हूँ, ठीक है। तो देखो जैसे ही आप ऑर्डर आईडी वगैरह फिलअप कर दोगे उसके बाद आपने थोड़ा सा वेट करना होता है। उसके बाद आपका जो है जैसे ही ऑर्डर वहाँ से शिपिंग हो जाता है यानी कि डिलीवरी के लिए, उसके बाद आपके पास एक ट्रैकिंग आईडी आ जाती है, ठीक है। उसके बाद आपने यहाँ पे एक ट्रैकिंग आईडी फिलअप करनी होती है, जिस भी कुरियर से आपका ऑर्डर जो है डिलीवरी के लिए निकला है, आउट फॉर डिलीवरी के लिए, उसका नाम वगैरह आपके पास ट्रैकिंग आईडी वगैरह सब कुछ आ जाती है एसएमएस में। तो आप लोग उसका नाम यहाँ पे सेलेक्ट करके एंड ट्रैकिंग आईडी यहाँ पे फिलअप कर देंगे, ठीक है। ट्रैकिंग आईडी फिलअप करने के बाद यहाँ पे डिलीवरी सपोर्ट, डिलीवरी सपोर्ट पे आपके मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी आता है, तो वो ओटीपी आप यहाँ पे फिलअप कर देंगे, ठीक है। ओटीपी फिलअप करने के बाद इस यहाँ पे आपके मोबाइल नंबर के लास्ट फोर डिजिट मांगे जाएंगे, तो वो भी आपने एंटर कर देना है, ठीक है। जो मोबाइल नंबर आपने ऑर्डर लगाने के टाइम यहाँ पे एंटर करा था उसी के लास्ट फोर डिजिट मांगे जाएंगे। तो उसके बाद आपको कुछ नहीं करना होगा, बस जैसे प्रोडक्ट डिलीवरी हो जाता है उसके बाद आपके ईमेल पे एक इनवॉइस आता है, यानी कि उस प्रोडक्ट का बिल आता है। आपके ईमेल पे नहीं आता तो आपने सिंपली उसी वेबसाइट पे चले जाना है, माई ऑर्डर पे चले जाना है और वहाँ पे आपको इनवॉइस डाउनलोड करने का ऑप्शन मिल जाएगा, तो वो पीडीएफ डाउनलोड करके देन यहाँ पे अपलोड कर देना है, ठीक है। इनवॉइस अपलोड करने के बाद आपका सारा काम जो है यहाँ पे कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। आपको उसके बाद कुछ नहीं करना, उसके बाद आपने पेमेंट के लिए वेट करना। अब बात करते हैं कि आखिर कितना टाइम लगेगा पेमेंट आने में। तो पेमेंट आने में इसमें कम से कम आठ से दस दिन का समय लगता है, ठीक है। जैसे ही आपका प्रोडक्ट डिलीवरी हो जाता है, सबसे पहले तो आप जिस दिन ऑर्डर लगाते हो ठीक है, ऑर्डर लगाने के बाद दो दिन के अंदर, तीन दिन के अंदर आपका प्रोडक्ट डिलीवरी हो गया, ठीक है। उसके बाद आपने सारा प्रोसेस कंप्लीट कर लिया, ठीक है। उसके बाद प्रोडक्ट को डिलीवरी होने के बाद कम से कम तीन दिन लगते हैं आपके पेमेंट को रिलीज होने में, कभी-कभी तो दस दिन भी लग जाता है पेमेंट रिलीज होने में। तो यहाँ से पेमेंट रिलीज हो जाती है, कोई दिक्कत नहीं होती है, यानी कि आपके बैंक में ट्रांसफ़र हो जाती है। लेकिन फाइनल पेमेंट आपके बैंक में आने के लिए कम से कम आपको आठ से दस दिन का यहाँ पे समय लगने वाला है। तो अगर आपको अपनी EMI card की लिमिट बैंक में ट्रांसफ़र करना है तो आप इस प्रोसेस को फॉलो करके अपनी EMI card की लिमिट काफ़ी आसानी से बैंक में ट्रांसफ़र कर सकते हो।